Hello guys, welcome back again to our YouTube channel AndroidAgency. और आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं ZTE Axon 30 Ultra smartphone के बारे में। अभी मार्केट में जितने भी अल्ट्रा नाम से स्मार्टफोन हैं, जैसे कि Samsung Galaxy S21 Ultra, Mi 11 Ultra, इन सभी स्मार्टफोन से ये स्मार्टफोन ZTE Axon 30 Ultra जो है ये बेस्ट है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जो आपको कैमरा परफॉर्मेंस मिल रहा है, ओवरऑल जो डिस्प्ले है, स्पेसिफिकेशन इस स्मार्टफोन का वो काफ़ी कमाल का देखने को मिल जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ ZTE Axon 30 Ultra smartphone के स्पेसिफिकेशन के बारे में, इसका क्या प्राइस होगा और ये स्मार्टफोन चाइना मार्केट में कब लॉन्च होगा। ये स्मार्टफोन 15 अप्रैल को चाइना मार्केट में लॉन्च हो चुका है दोस्तों। ZTE Axon 30 Ultra smartphone जल्द ही इंटरनेशनल मार्केट में भी लॉन्च होने वाला है दोस्तों, ऐसा लीक सामने निकल के आ चुका है। अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो इस स्मार्टफोन में आपको 6.92 इंच का full HD plus super AMOLED wire display देखने को मिलता है। फोन के टॉप मिडिल में आपको पंच होल नॉच दिया गया है, जहां पे फ्रंट फेसिंग कैमरा का सेटअप होगा। साथ ही यहाँ पे आपको 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा, HDR10+ का सपोर्ट मिलेगा और जो फिंगरप्रिंट सेंसर है ना वो आपको इन डिस्प्ले में ही देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे डिस्प्ले के मामले में ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा है दोस्तों। अब बात करते हैं इसके कैमरा को लेकर के। यहाँ पे इस स्मार्टफोन में आपको काफ़ी अच्छा कैमरा देखने को मिलने वाला है। जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि Samsung Galaxy S21 Ultra में आपको 108 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा का सेटअप मिल रहा है और Mi 11 Ultra में आपको 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा का सेटअप मिल रहा है। इस स्मार्टफोन में आपको क्वाड रियर कैमरा का सेटअप मिलेगा। जो मेन कैमरा है ना वो आपको 64 मेगापिक्सल का मिलेगा और यहाँ पे आपको वाइड एंगल लेंस देखने को मिलेगा। जो सेकेंड कैमरा वो भी आपको 64 मेगापिक्सल का मिलेगा और यहाँ पे आपको पोर्ट्रेट लेंस देखने को मिल जाएगा। जो थर्ड कैमरा वो भी आपको 64 मेगापिक्सल का ही मिल रहा है और यहाँ पे आपको super ultra wide angle lens देखने को मिल रहा है। एंड जो फोर्थ कैमरा वो आपको 8 मेगापिक्सल का मिलेगा और यहाँ पे आपको पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस देखने को मिल जाता है। तो कैमरा के मामले में ये स्मार्टफोन जो अभी तक one of the best smartphone है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे आपको तीन कैमरा 64 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है एंड जो फोर्थ कैमरा वो आपको 8 मेगापिक्सल का मिलता है। एंड अब बात करते हैं इसके फ्रंट कैमरा के बारे में। इस स्मार्टफोन में फ्रंट की तरफ से आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस के बारे में। तो इस स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन का 888 वाला चिपसेट देखने को मिलेगा विथ ऑक्टा कोर 2.8 गीगाहर्ट्ज़ के प्रोसेसर के साथ, और जो जीपीयू वो आपको एड्रेनो का 660 का देखने को मिल जाएगा। साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको एंड्रॉइड 11 जो आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलेगा विथ my OS 11 के साथ। रैम एंड रोम वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे आपको eight G B RAM, twelve G B RAM and sixteen G B तक का रैम वेरिएंट देखने को मिलेगा। साथ ही यहाँ पे आपको two fifty six G B and one terabyte तक का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाएगा। बैटरी की बात करें तो यहाँ पे आपको four thousand six hundred M H का बैटरी देखने को मिलेगा और साथ ही यहाँ पे आपको 66 वाट का रैपिड चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जिससे आप 15 मिनट में इस स्मार्टफोन को 50% चार्ज कर पाओगे। अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में। तो eight G B RAM and two fifty six G B वाला जो इंटरनल स्टोरेज है इसका प्राइस आपको fifty three thousand nine नाइन नाइन पड़ेगा। Twelve G B RAM and two fifty six G वाला जो इंटरनल स्टोरेज है इसका प्राइस आपको 57,999 पड़ेगा। और सिक्सटीन जी बी रैम के साथ जो वन टी बी वाला इंटरनल स्टोरेज है इसका प्राइस आपको 76,999 पड़ेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं कि ये स्मार्टफोन जो है वो Samsung Galaxy S21 Ultra और Mi 11 Ultra से बेस्ट है या फिर नहीं। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। फिर मैं मिलता हूँ एक न्यू और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watching this video.